दोस्तों स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, नीतीश सरकार खोलेगी अब ड्राइविंग स्कूल, पाँच सौ अतिरिक्त बस स्टॉप बनाने की भी तैयारी। जी हां, नीतीश सरकार बिहार में मोटर ड्राइविंग स्कूल खोलने जा रही है। राज्य सरकार ने इसके लिए तैयारी शुरू कर दी है। परिवहन सचिव संजय कुमार अग्रवाल ने कहा कि जिलों में ड्राइविंग टेस्टिंग ट्रैक का निर्माण और ड्राइविंग ट्रेनिंग स्कूल खोलने की कार्रवाई की जा रही है। राज्य में कुल छिहत्तर ड्राइविंग ट्रेनिंग स्कूल खोले जाएंगे। पहले अड़तीस जिलों के लिए इकसठ ड्राइविंग स्कूल खोलने का लक्ष्य निर्धारित किया गया था, इसकी संख्या बढ़ाकर छिहत्तर किया गया है। चालकों के ड्राइविंग क्वालिटी में सुधार होने के बाद सड़क दुर्घटनाओं में कमी आ सकेगी। इसके अलावा सरकार तृतीय चरण में पाँच सौ अतिरिक्त बस स्टॉप का निर्माण कराने जा रही है। अगली बड़ी खबर, बिहार के डी जी पी का बड़ा आदेश, सात साल से कम सजा वाले मामले में अब डायरेक्ट गिरफ्तारी नहीं होगी। जी हां, बिहार के डी जी पी एस के सिंघल ने एक बड़ा आदेश जारी किया है। पुलिस महानिदेशक की ओर से सभी जिलों के S S P, S P, D I और डी आई जी को एक पत्र लिखा गया है। डी जी पी ने इस पत्र में कहा है कि साधारण जुर्म या वैसे मामले जिसमें अधिकतम सात साल की सजा हो सकती है, उसमें पुलिस अब सीधे किसी को गिरफ्तार नहीं करेगी। साथ ही डी जी पी ने अपने पत्र में यह भी जिक्र किया कि इस आदेश को नहीं मानने वाले पुलिस वालों के ऊपर कार्रवाई भी की जाएगी। राज्य पुलिस के मुखिया ने अधिकारियों को यह आदेश दिया है कि घरेलू हिंसा या सात साल से कम सजा वाले मामले में गिरफ्तार के बजाय पहले सी आर पी सी की धारा इकतालीस के प्रावधानों के तहत गिरफ्तारी की आवश्यकता के विषय में पुलिस अधिकारी को संतुष्ट होना होगा। अगली बड़ी खबर, कोरोना काल में मांझी ने बुलाई पार्टी की अहम बैठक, दो जून को वर्चुअल मोड में होगी हम के राष्ट्रीय कार्यकारिणी। जी हां, देश में कोरोना के दूसरी लहर को देखते हुए एक तरफ जहां तमाम राजनीतिक गतिविधियां ठप पड़ी हुई है, वहीं दूसरी तरफ बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री और हिंदुस्तान आवाम मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जीतनराम मांझी ने अपनी पार्टी की महत्वपूर्ण बैठक बुला ली है। हिंदुस्तान आवाम मोर्चा की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक दो जून की होगी। हालांकि इस बैठक को वर्चुअल मोड में आयोजित किया जाएगा। पार्टी के राष्ट्रीय प्रधान महासचिव संतोष कुमार सुमन के निर्देश पर राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक बुलाई गई है। आपको बता दें कि संतोष सुमन जीतनराम मांझी के बेटे हैं और नीतीश सरकार में मंत्री है। पिछले कुछ दिनों में जीतनराम मांझी ने कई विवादित बयान दिए हैं। अगली बड़ी खबर, मांझी ने अब नीतीश को फंसाया, पंचायत प्रतिनिधियों का कार्यकाल बढ़ाने की मांग। जी हां, बीते हफ्ते प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर तंज कसने वाले पूर्व मुख्यमंत्री जीतनराम मांझी ने अब बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को फंसा दिया है। हिंदुस्तान आवाम मोर्चा के अध्यक्ष जीतनराम मांझी ने बिहार में पंचायत चुनाव नहीं होने में पंचायत प्रतिनिधियों का कार्यकाल बढ़ाने की मांग रखी है। जीतनराम मांझी ने कहा कि बिहार में मौजूदा स्थिति को देखते हुए कम से कम छह महीनों के लिए पंचायत प्रतिनिधियों का कार्यकाल बढ़ा देना चाहिए। जीतन राम मांझी ने ट्वीट करके लिखा है कि कई बार आपातकाल के दौरान लोकसभा के कार्यकाल को संविधान के आर्टिकल तीन सौ बावन के तहत बढ़ा दिया जाता है। कोरोना वायरस संकट को देखते हुए नीतीश कुमार से आग्रह है कि पंचायत प्रतिनिधियों का कार्यकाल कम से कम छह महीनों के लिए बढ़ा दिया जाए, जिससे ग्रामीण इलाकों का विकास कार्य चलता रहे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जीतन राम मांझी ने अपने ट्वीट से साफ कर दिया है कि वह मुखिया और सरपंच के साथ खड़े हैं। अगली बड़ी खबर, टीकाकरण का पहला डोज देने में बिहार बीसवें नंबर पर पिछड़ा, झारखंड भी आगे लेकिन यू पी हमसे पीछे। बिहार में कोरोना टीकाकरण अभियान की पोल स्वास्थ्य विभाग के नए आंकड़े ने खोल दी है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से जो ताजा आंकड़े जारी किए गए हैं उसके मुताबिक कोरोना वैक्सीन की पहली डोज लगाने के मामले में बिहार अन्य राज्यों से काफी पिछड़ गया है। इस सूची में बिहार फिलहाल बीसवें नंबर पर है। कोरोना वैक्सीन की पहली डोज लगाने के मामले में दिल्ली सबसे ऊपर है। दिल्ली के बाद दूसरे नंबर पर केरल और तीसरे नंबर पर जम्मू कश्मीर है, जबकि इस लिस्ट में सबसे नीचे उत्तर प्रदेश है और उसके ठीक ऊपर बिहार का नंबर है। अगली बड़ी खबर, सुशांत सिंह राजपूत की मौत के मामले में नया मोड़, एक और करीबी दोस्त गिरफ्तार। जी हां, दिवंगत बॉलीवुड एक्टर सुशांत सिंह राजपूत की मौत के मामले में अब और नया मोड़ सामने आया है। एन सी बी ने बड़ी कार्रवाई करते हुए उनके करीबी दोस्त सिद्धार्थ पिठानी को गिरफ्तार कर लिया है। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार सिद्धार्थ की गिरफ्तारी हैदराबाद से हुई है और एन सी बी की टीम ने उन्हें मुंबई लेकर आई है। बता दें कि सुशांत की मौत के बाद उनकी जिंदगी से जुड़े कई लोगों का नाम मीडिया में आया था, जिसमें से पिठानी भी थे। रिपोर्ट्स के मुताबिक सुशांत की बॉडी को पहली बार सिद्धार्थ ने ही घर से अंदर पंखे से लटके हुए देखा था, जिसके बाद उन्होंने पुलिस और हॉस्पिटल को फोन किया था। सिद्धार्थ पिठानी सुशांत सिंह राजपूत के फ्लैट में रहते थे और वो सुशांत को अपना दोस्त बताते रहे हैं। सिद्धार्थ पिठानी की गिरफ्तारी सुशांत सिंह राजपूत मौत मामले से जुड़े ड्रग केस में हुई है। इससे पहले एन सी बी के अलावा ई डी और सी बी आई ने भी सिद्धार्थ से पूछताछ की थी। अगली बड़ी खबर, लॉकडाउन में दूरदर्शन पर स्मार्ट क्लास शुरू, शिक्षा विभाग और यूनिसेफ की पहल। जी हां, कोरोना महामारी को लेकर स्कूल और कोचिंग बंद है, ऐसे में बच्चों की पढ़ाई पर कोई असर ना हो, इसके लिए सरकार ने पहल की है। यूनिसेफ की मदद से बच्चों के लिए स्मार्ट क्लास की व्यवस्था की गई है। दूरदर्शन पर स्मार्ट क्लास शुरू की गई है। सुबह नौ बजे से दस बजे के बीच डी डी बिहार पर बच्चे क्लास कर सकते हैं। दूरदर्शन पर मिडिल स्कूल में पढ़ने वाले बच्चों को भी पढ़ाई शुरू हो गई है। कोरोना से बचाव के लिए किन किन बातों का ख्याल रखना बेहद जरूरी है, इसकी भी जानकारी बच्चों को दी जाएगी। मिडिल स्कूल के बच्चों की क्लासेस मेरा दूरदर्शन मेरा विद्यालय कार्यक्रम के तहत की गई है। आपको बता दें कि इससे पहले शिक्षा विभाग ने कक्षा नौ से बारहवीं तक के बच्चों की क्लासेस दस मई से ही ले रहा है। फिलहाल डी डी बिहार पर नौ से बारह और उसके बाद छह से आठ तक क्लासेस चल रहा है।
अगली बड़ी खबर, बिहार में एक दशमलव संतानवे पर पहुंची संक्रमण दर, पिछले चौबीस घंटे में मिले सत्रह सौ पचासी नए संक्रमित, राजधानी में मिले दो सौ अड़तीस मरीज। जी हां, राज्य में कोरोना संक्रमित सत्रह सौ पचासी मरीजों की पहचान पिछले चौबीस घंटे में हुई है। पिछले चौबीस घंटे में बिरानवे हजार एक सौ तिहत्तर सैंपल की कोरोना जांच की गई। राज्य में कोरोना का संक्रमण दर एक दशमलव संतानवे हो गया है, जबकि एक दिन पूर्व राज्य में पच्चीस सौ अड़सठ नए संक्रमित मिले थे और एक लाख बाईस हजार एक सौ छब्बीस सैंपल की जांच की गई थी। वहीं पटना में सर्वाधिक दो सौ अड़तीस नए संक्रमित की पहचान की गई है। इसके अलावा विभाग के अनुसार चार जिलों में दस से भी कम कोरोना संक्रमित मरीज की पहचान हुई है। इनमें भोजपुर में नौ, कैमूर में पाँच, नवादा में छह और शेखपुरा में सात नए कोरोना संक्रमित की पहचान की गई है। साथ ही आपको बता दें कि राज्य के बत्तीस जिलों में दस से सौ के बीच नए कोरोना संक्रमित की पहचान की गई है। अगली बड़ी खबर, अगले तीन दिनों तक नहीं मिलेगी राहत, पटना समेत चार जिलों को लेकर हाई अलर्ट। जी हां, यास चक्रवर्ती तूफान ने बिहार को पूरी तरह से अपनी चपेट में ले रखा है। बिहार के लगभग सभी इलाकों में मध्यम और भारी बारिश हो रही है, लेकिन मौसम विभाग से मिली ताजा जानकारी के अनुसार यह अगले तीन दिनों तक फिलहाल बिहार में मौसम राहत वाला नहीं होगा। साथ ही मौसम विभाग ने पटना समेत कुल चार जिलों के लिए अलर्ट जारी किया है। पटना के साथ साथ वैशाली, नालंदा, मुजफ्फरपुर में मौसम विभाग के मुताबिक वज्रपात के ओले पड़ने की संभावना जताई गई है। मौसम विभाग ने लोगों को अपने घरों में रहने की सलाह दी है। इसके अलावा मौसम विभाग ने कई जिलों के लिए ऑरेंज अलर्ट भी जारी किया है। दरभंगा, सीतामढ़ी, मुजफ्फरपुर समेत कई जिलों में तूफान की मार देखने को मिल रही है। सबसे अधिक समस्या बिजली कटने के कारण लोगों को झेलनी पड़ रही है। बिहार के कई इलाकों में पिछले चौबीस घंटे से बिजली सेवा बाधित हुई है। मौसम विभाग ने बताया कि तीस मई तक हालात ऐसे ही बने रहेंगे। पटना के कई इलाकों में जल जमाव की समस्या से लोग परेशान हैं। अगली बड़ी खबर, कोर्ट से हरी झंडी मिलने पर भी शिक्षक अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र के लिए करना होगा इंतजार, जाने इसकी वजह। जी हां, राज्य के स्कूलों में प्राथमिक से लेकर प्लस टू तक के सवा लाख शिक्षकों की नियुक्ति पर लगी रोक को लेकर शुक्रवार को पटना हाईकोर्ट में सुनवाई पूरी नहीं हो सकी। अब सोमवार यानी इकतीस मई को इस मामले पर फिर से बहस होगी। राज्य सरकार की अपील पर उच्च न्यायालय की हरी झंडी मिलती है तब भी नियोजन की प्रक्रिया पूरी करने में तीन से चार हफ्ते का वक्त और लगेगा, यानी जुलाई दो हज़ार उन्नीस से नियुक्ति का इंतजार कर रहे करीब सवा लाख शिक्षक अभ्यर्थियों को करीब एक माह का धैर्य रखना होगा। बड़ी खबर, बिहार में नहीं थम रहा है ब्लैक फंगस का कहर, आज मिले ग्यारह नए मरीज, दो ने तोड़ा दम। जी हां, पटना में पिछले चौबीस घंटे में ब्लैक फंगस के दो मरीजों की मौत हो गई है, जबकि ग्यारह गंभीर मरीज अस्पताल में भर्ती हुए हैं। मरने वालों में एक की मौत आई जी I am S में जबकि दूसरे की मौत एम्स में हुई है। एम्स में भर्ती मरीज पिछले कई दिनों से आई सी यू में था, फंगस उसके दिमाग तक पहुंच गया था।
दूसरी तरफ बिहार को मिली ब्लैक फंगस की दवा, अश्विनी चौबे बोले कमी नहीं होने देंगे। जी हां, ब्लैक फंगस के इलाज में इस्तेमाल होने वाले liposomal amphotericin B injection AmBisome की बिहार में कमी नहीं होने दी जाएगी, यह कहना है केंद्रीय स्वास्थ्य राज्य मंत्री अश्विनी चौबे का। बिहार को कल चौदह सौ साठ वायल इंजेक्शन उपलब्ध कराया गया है। केंद्रीय मंत्री अश्विनी चौबे ने कहा कि ब्लैक फंगस को लेकर केंद्र सरकार गंभीर है और राज्य को हर मदद दे रही है। कल बिहार को ब्लैक फंगस की दवा liposomal amphotericin B injection AmBisome का चौदह सौ साठ वायल आवंटित किया गया है। केंद्रीय मंत्री अश्विनी चौबे ने कहा कि दवा की उपलब्धता और राज्यों की जरूरत के अनुसार लगातार आवंटन किया जा रहा है। अगली बड़ी खबर, यास तूफान से जान गंवाने वाले लोगों के परिजनों को सरकार देगी चार चार लाख मुआवजा, सी एम नीतीश ने कर दिया ऐलान। जी हां, यास तूफान में जान गंवाने वाले लोगों के परिजनों को सरकार मुआवजा देगी, जिसकी घोषणा सी एम नीतीश ने कल ही कर दी है। सी एम नीतीश ने यास तूफान के कारण जितनी मौत हुई हो उनके प्रति संवेदना जताते हुए उनकी आत्मा की शांति की प्रार्थना की है। साथ ही परिजनों को ढांढस बांधाते हुए इस दुख की घड़ी में सरकार की ओर से पूरा सहयोग करने की बात कही है। मृतक के परिजनों को सरकार की ओर से मुआवजे का ऐलान किया गया है। चार चार लाख मुआवजा दिया जाएगा। साथ ही जो लोग इस तूफान में घायल हुए हैं उन्हें इलाज कराया जाएगा, जिसके लिए सी एम नीतीश ने अधिकारियों को निर्देश दे दिया है। अगली बड़ी खबर, सी बी एस ई बारहवीं परीक्षा को लेकर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई इकतीस मई तक टली, छात्रों की मांग कैंसिल बोर्ड एग्जाम। जी हां, सी बी एस ई और सी I S C बारहवीं की परीक्षाएं रद्द करने को लेकर सुप्रीम कोर्ट में दायर याचिका पर सुनवाई इकतीस मई दो हज़ार इक्कीस यानी सोमवार तक के लिए टाल दिया गया है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि शायद तब तक इस पर कोई हल आ जाए। वहीं परीक्षाएं रद्द करने की मांग को लेकर लगातार अपनी आवाज उठा रहे छात्र और अभिभावक लगातार सोशल मीडिया पर हैशटैग कैंसल बोर्ड एग्जाम और hashtag cancel exam save lives चला रहे हैं। इन हैशटैग के साथ पिछले चौबीस घंटे में एक लाख तीस हजार से ज्यादा ट्वीट किए गए हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि सी बी एस ई बारहवीं परीक्षा रद्द किए जाने की मांग में याचिकाकर्ता की ओर से अदालत में कहा गया है कि यदि कोरोना महामारी के बीच परीक्षाएं आयोजित कराई जाती है तो देश भर में करीब बारह लाख छात्र प्रभावित हो सकते हैं। और अंत की बड़ी खबर, साल दो हज़ार इक्कीस के अंत तक देश में सभी को लग जाएगा कोरोना वैक्सीन का टीका, केंद्रीय मंत्री प्रकाश जावड़ेकर का ऐलान। जी हां, देश में हर शख्स को इस साल के अंत तक कोरोना वायरस का टीका लग जाएगा। केंद्रीय मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने कांग्रेस नेता राहुल गांधी पर हमला बोलते हुए यह बात कही है। उन्होंने राहुल गांधी के उस बयान का जवाब देते हुए कहा है कि जिसमें कांग्रेस नेता ने कहा था कि देश के एक सौ तीस करोड़ आबादी में से अब तक तीन फीसदी लोगों को ही कोरोना के टीके लग पाए हैं। प्रकाश जावड़ेकर ने कहा कि भारत में दो हज़ार इक्कीस के अंत तक सभी लोगों का टीकाकरण हो जाएगा। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि बिहार में पंचायत प्रतिनिधियों का कार्यकाल आगे बढ़ाना चाहिए या नहीं, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।